किसी को वश्मे करने के लिए इसलामिक वजीफा दुआ काम्याब हो जाते हैं तो आपको आपकी मोहबत मिल जाएगी किसी को अपने वश्मे करने का वजीफा किसी को आप तुरंत वश्मे करना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं अगर आप किसी को अपने वश्मे करने की कोशिश करते हैं और वो कोशिश कामयाब नहीं हो पा रही है तो इसके पीछे बहुत से कारण हो सकते हैं अगर हम किसी को भी अपने वश में करके उसे मन चाहा काम करवाना चाहें तो उसके लिए आपको कुछ चीजों की जरूरत पड़ेगी जैसे की वश में करने का वजीफा क्योंकि वजीफा और अमल किसी इनसान को अपने वश में करने में मदद करते हैं अपने वश में करने के लिए हिंदी में टोटके बहुत सही है लेकिन उन टोटकों के सिवाए वजीफा और अमल भी बहुत लाबदायक हैं अपना खोया प्यार हासिल करना हो तो आप ये वजीफा मगरीब की नमाज के बाद करें सबसे पहले वजू करें फिर ग्यारा मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ें और इस आयत को एक बर पढ़कर अपने दोनों हथेलियों पर फूक मारें अपने चेहरे पर फेरें अब आप जहां भी जाएंगे वहां की लोग आपकी वश में हो जाएंगे आखिर में 11 मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ें और इस अमल को तब तक करें जब तक आपका प्यार वापस ना आ जाए समस्या चाहे कैसी भी हो हर समस्या का समाधान मौलाना जी के पास प्रेम विवाह प्रेमी प्रेमी का में अनबन पती पत्नी में अनबन तलाक या फिर तलाक करवाना हो या रुकवाना हो महावशी करण करवाना हो या तुडवाना हो मुट करनी सौतन से चुटकारा दुश्मन से चुटकारा संतान का ना होना या होकर नश्ट हो जाना लड़कियों का ही होना कारोबार में घाटा सिर पर कर्ज का हो जाना प्रेद बाधा या फिर किसी का किया किराया आपकी हर समस् मिया नवाब खान को जी आउनका नमबर है फ्लस नाइन वन एट नाइन जीरो फाइफ डबल सिक्स डबल जीरो एट वन तो कॉल लगाईए और सभी समस्याओं से निजात पाईए कॉल कीजिए मिया नवाब खान जी को